शहर में चलने वाली एक ऐसी ट्रांसपोर्ट जो जहां चाहे जैसे चाहे सडकों पर स्टॉप बना दे जहां चाहे रस्ता रोक कर खड़ी हो जाए जिसे चलाने के लिए उम्रती कोई कैद नहीं जिसे किसी पर्मिट की ज़रूरत नहीं शहर में ट्रैफिक जैम की बड़ी वज़े उपर से इंतिजामिया और कानून को चैनेज़ अड़ा भरते हैं हमें कौन रोके गाँ जो टेप चलाया हुआ है पबलिक प्लेस पे आप गाने सुन रहे हैं तीच में इन सेलेंडर भी रखा हुए फिर कैसे आप पर चलानी हो रहा हो था एक गरीब बाइक वाले पर तो चलानो जाता है अगर वो एक दिन हेलमिट के बिना चला जा जा जाए काले धंदे या और्गनाइज क्राइम आम अवाम से पोशिदा हुआ करते थे ताके कानून और इंतिजामिया तक ना पहुँच सके मगर हमारे या कानून और इंतिजामिया की छतरी तले गहर कानूनी काम पनपते हैं जिसे बतकिसमती से बाशवर अवाम भी देख कर अंजान बनते हैं या फिर उनके लिए मजबूरी बना दिये जाते हैं ताके किसी की मजाल ना हो कि उनके खिलाफ आवाज बलंद कर सके मेरे साथ रहेगा आगे और भी इनकशाफाद होने बाकी है लेकिन इस से पहले देखें ये रिपोर्ट मेरे के हर अलाके, हर गुजरगा, फाजार, हस्पताल और कहीं भी नज़र पड़े तो ये अजीब औ गरीब किस्म की सबारी और इसमें लदे आठ से बारा अफराद आपको कहीं भी नज़र आ जाएंगे इसे आम जबान में चिंग्ची के नाम से जाना जाता है एक वक्त था कि जब यही हाल पचास से साथ साल पुरानी बसों का था जिनके बाद मिनी बसें और कोचिस भी मैदान में आ गई मन माने कराए, जगा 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 स्टॉप्स, रेस लगाती, शतों तक भरी ये बसे, मिनी बसें और कोचिस शेहियों की मजबूनियों का फाइदा उठाकर एक मकाम से दूसरे मकाम तक ले जानी की जिम्मेदार थी जिसके बाद इस शेहर की किस्वत मजीद सवाल का शिकार हुई और सडकों पर दोड़ते मोटर साइकल रिक्षे नज़र आने लगे जिनोंने ट्रैफिक के निजाम को तबाहों परबाद कर डाला दूसरी जाने इन मोटर साइकल रिक्षों को खत्म करने की कोशिश जारी थी कि ट्रांसपोर्टर्स ने आम रिक्षों में रदो बदल करके शेह सीटर और नौ सीटर मतारिफ करा दिये मोटर साइकल रक्षों से गिरती पड़ती और बसों और कोचिस की छटों पर लटकती अवाम को ये 9 सीटर किसी नेमत से कम नज़र नाए और उपर से इनके कम कराए अवाम कहा जाते और देखते ही देखते ये 6 सीटर और 9 सीटर शहर में वबा की तरह फैल पे कराची ट्रांसपोर्ट इतिहात के सदर मरहूम इर्शाद बुखारी की जिन्दगी का ये आखरी इंटर्विव है मरहूम ने क्या कहा आपको सुनवाते हैं ये 2007-8 में अक्तर हुसान जदूल पीपल्स पार्टी के वजीरे ट्रांसपोर्ट थे उन्होंने मुबयना तोर पे वो रिक्षे जो मुर्ट सैकल होते थे और इस वे ऐसे ही बाड़ी बना के रख दी जाती थी उसको चैंक्ची रिक्षा का नाम दे दिया गया ना उसके पा इसकी एक तन्जीम है ये जो है वो उसने इनके खिलाफ केस कर दिया हाई कोट में आगे चला गया केस सुप्रीम कोट में कलाची ट्रांसपोर्ट इदाध भी पार्टी बन गया कही हमारे काज के लिए हमारे कारोबार पे नुकसान है और ये गवर्मेंट को भी फीसेज आटिये को अदाध दी मक्सूट तदाद में आप इनको दे जहां बसेज मीनी बसेज दी चलते और सर्वेस्ट नोटों पर अब उसके बाद परवेज मशरफ साब ने रोजगार सकीम किता तीन सीटर रिक्षे आए और उनको एलाव किया है तो आटिये में तो वो परमेंट ने उनका तीन सीटों किके अलावे तीन सीट हैं बढ़ा सकतें ने रीकिन ईल्हीं गल्त पर उसको ब्रूस बारिया उनों ने दस ड़टर बारवा स्था आप अन्यूर लिए को худित्नस तो आटिये हैं ना उनके लिए कोई की अन्यों बारव деле नहीं परमेंट नहीं को य आगे बहुत से परदे उठने वाले हैं, हमारे साथ जुड़े रहें, आते हैं एक ब्रेक के बाद ब्रेक्स से पहले आपने देखा कि कराची की सड़कों पर गेर कारूनी 6 सीटर और 9 सीटर के बारे में मरहूम इर्शाद बुखारी ने क्या कहा, अल्ला उन्हें अपने जवार रहमत में जगा अता फर्माएं, आमीन सिक्स सीटर्स और 9 सीटर्स ने सड़कों पर आते ही, शहर के महौल, ट्रेफिक के निजाम और रोट सेफ्टी की धज्जिया हुडा दी सादालो अवाम में मकबूलियत की वज़ह से ये ट्रांस्पोर्ट देखते ही देखते एक माफिया की शकल एक्तियार कर गया जिसने शहर के निजाम को धरम भरम तो किया ही, साथ ही तमाम कानूनी जापतों को रदी की तोकरी में डाल कर अपना सिस्टम बना दिया और उनको आशरवाद मिला ट्रैफिक पुलीस का ट्रैफिक पुलीस और जिंची माफिया के इस गठ जोड ने निजाम को तबाह किया ही है, मगर लाकों और करोणों रुपए की कमाई भी मतालिका एदारों के करप अहलकारों और अफसरान की जेवें गरम किये हुए है शेहर के आहम रास्तों और मकामात पर बाकाइदा इस गयर कानूनी सवारी को सहूरत परहम की जाती है सडकों पर अपनी मनमानी करते, रस्ता रोकते, ट्रैफिक जैम करते, इन 6 सीटर्स और 9 सीटर्स को ट्रैफिक एहलकार नजर अन्दास करते है फिटनेस और रूट पर्मिट पर चालान और गुंडा टेक्स वसूल करती, कराची ट्रैफिक पुलीस को शाजो नादिर ही किसी 9 सीटर यई 6 सीटर पर चालान करते देखा गया है आखिर माजरा क्या है? ये सिस्टम क्या है? ये कैसे काम करता है? और कितना काला पैसा किस की जेब में जा रहा है? खुलासा किया टीम गिरिफ्ट ने टीम गिरिफ्ट की तफ्तीशी टीम ने शहर भर में चिंग्ची रूट्स के ठेकेदारों और मुझ्शियों से रक्षा मालिक बनकर डील का आगास किया इसी सिलसले में एक चिंग्ची अड़्डा मालिक इमरान से नुमाइंदे की मुलाकात हुई अब मुझे आप नाम मिला के आप से मशवरा गरो आप अपने साथ कहीं इमर्ज कर लो कियां कर दो और जोगार लगवार लगवार लो जाए अगे जयादा हो जाएंगी पंगना भीस्तो मेरी अपनी है लेकिन हो ज्यादा जाएंगी मेरे बास अल्गा चल्ला 207 अच्छा प्रफो की पटीगा आपके साथी पटीग मेरी आपकी सैटिंग कैसी है अच्छा अगर किसी ना पंदरा जोगा चल कड़ेगा ना चला अपना मालिक इस गुफटगू में अड्डा मालिक इमरान ने इनकिशाफ किया कि उसका इतना अस्र रुसूख है कि जहां दूसरे पंदरा सौ का चलान कड़ता है तो उसके रिक्षो का चलान 500 रुपे का होता है अगर चोपना है कितनी आपके रोड़ पर 11-12 शुखना है मेरा शुडू सा सूरे वज्मी राव वर सामना लेगों आपके गिला हो उतना चाहिए एक और रूट मालिक से मुलाकात में रूट के अंदर आने वाली ट्रैफिक चोकियों पर महाना रिश्वत की रक्म सामने आई तो क्या गर रो एक ही बंदे को दे रहे है चोकी अलग लग लग चार चोकी वह प्रहाव लिए अच्छा है वह सार्चु पर काट लेकर वह को सोद काट एक गाड़ी पर चार चोकी इतनी है आश्यार चोकी है अच्छार चोकी हो एक लाग बीस उदर चार चोकी वह पढ़ रही है इसास है इसास किये को जसकिये को पांच किये इसी मेरी आच्छा च्छार निशोट रहे हैं आखर कार हमारी मुलाकात एक ऐसे रूट मालिक से हुई कि जिसने ट्रैफिक चोकियों पर जाकर पराहरास्त रूट खोलने और रक्म की डील टै करवाने का बीड़ा उठाया और तीसरी मुलाकात में हमारे साथ चोकियों की जानिब रवाना हुआ करें जिमी जानियं कर ऑप दूनियों खड़ के दी स्रेटज हमे दूनिया की गाड़ ऑफ laЫन खाड़ी से अठीट लगहेन दूने के दूनिया की गाड़ कोईथे लेकिन डिटर मुटナ चला ता आठाट अच्छ? तो जल लगा लूँ के सुरह किंग पेशा और गर्फॉ प्रियुस्त कपकी बाते हैं? यह रखने मान 3,000 वह बात को मात को, क्या विटेह सुरह है वह है ना है, पुछी डेम की पैठा रहे हैं, यहां भी हुए है लेकिन हमारे नियुक है, हमारे रोटके निवर, गड़ी बात है, जाता जोर मारो दो अजार, बस, अब वो को की है पेशलों का साथ, एस रोके है, टी एर्पी है, अलग जे देटा था उनको, वो केसे देटा था, केसे पूरा कर था था, वो खुछ को बठाता, हमें नहीं पत पताया कि पुलीस मुबाइल और मोटर साइकल सवार भी इन से भत्ता वुसूल करते हैं, उनको जाता है, उनको जाता है, बंदर रूर पे, वो तो जाता है, पीटा गाता है, ले जाता है, यहाँ भी कौन है, आरके साथ, और एसो, शर जानी में, मक्षूद, मक्षूद, एसो ए, चिंग्ची के रूट पर पढ़ने वाली ट्रैफिक चोकियों को, अमूमन दो हिस् जाता है, अपने एपने हिस्से की चोकियों को रिशवत देते हैं, अक्सर चालान की रकम भी अड्डा मालिक की जिम्मेदारी होती है, चालान सिर्फ दिखावे का, यह फिर मजबूरी के तहत ही काटा जाता है किया जर बोले रोबिन निया तो जो निया बस आटिंग जाटो था हम को रूज निया निया जिए दितनी प्रफ्स्ट चल रहे हैं ये खाइम की सबस्टीपर और ये खानी की सबस्तिन चल लें आपके